अमरपाटन में तीन दिनों से हो रही बारिश से जन जीवन अस्तवेस्ट हो गया है यहां के लगभग आधा दर्जन घरों में पानी गुस गया जिससे लोगों को खासा परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है अमरपाटन में पिछले तीन दिनों से बारिश के चलते ग्राम लालपूर के घरों में पानी घुस गया नाराज ग्राविडों ने लालपूर में जाम लगा दिया वहीं अमरपाटन के सतना रोट पर नगर परिशत की व्यवस्थाओं की पोल खुल गई यहां देर राज से हो रही बारिश का पानी गंदी नालियों से होकर घर और दुकानों में घुस गया जिससे ग्रैसी का सारा सामान पूरी तरह खराब हो गया वहीं दुकानों में रखा सामान भी भी गया जिससे नाराज दुकानदारों और रहवासियों ने भी सतना रोट पर जाम लगा दिया जानकारी लगते ही अमरपार्टन पुलिस और तैसिलदार रामदे उसाकेत मौके पर पहुंचे और पानी निकासी की वैवस्था को सही करवाया ऐसा ही कुछ रीवा रोड पर भी देखने को मिला जहां अनाज की दुकान में पानी घुसने से कई कुटल अनाज भीग कर खराब हो गया था जिससे पूरवत नाली संचालित कर दी गई है और जल पूरता निकल रहा है अब सामान निस्तिती है नाली का पूरा गंदा पानी रात में पूरा घुस गया है अभी सुबे रहा के हम लोग देखे पूरा अनाज भीगा हुआ है लगबग लाग दो लाग का नुकसान है रबिन दरनाथ टेगोर यूनिवरसिटी भोपाल निर्फ रैंक्ट फॉर फाइव कंसेकुटिटिव यहर्ज आप देख रहे है दखल नियूद